नमस्कार दोस्तों, आज का वीडियो आपने देख लिया और पूरा समझ लिया तो आप एक कंसल्टेंट बन सकते हैं। अपनी पेड कंसल्टेशन का जो एक बेस है वो लेकर आ रहा हूँ, एक गुरु मंत्र टाइप चीज़ देने वाला हूँ। बहुत बेहतरीन टॉपिक होने वाला है, लेयर्ड होने वाला है, हायर ऑर्डर थिंकिंग होने वाला है, कुछ आप लोगों को एब्स्ट्रैक्ट लगेगा, but by the this time I feel मेरा जो सब्सक्राइबर्स है ओरिजिनल वाला वो यूज टू हो चुका है इस चीज़ को इस लेवल पे समझने के लिए। आप लोगों को मज़ा आ गया और समझ में आ गया और आप उस पाथ पे जा सकते हैं, तो प्लीज़ बताना, आप लोगों का decisionmaking प्रोसेस जो है वो बेहतरीन हो जाएगा और क्या गड़बड़ हो रही है वो बताऊंगा। जब भी कंसल्टेशन की ज़रूरत पड़ती है, किसी से विचार विमर्श की ज़रूरत पड़ती है, तो उसी जगह पड़ती है कि हम डिसीजन ले नहीं पा रहे। और हम डिसीजन आज के दिन यूथ जो है, जवान लोग हैं, इवन जो बुजुर्ग भी हैं, वो डिसीजन क्यों नहीं ले पा रहे चीज़ों में, उसका एक बेसिक रीज़न है। उस बेसिक रीज़न को ये बताऊंगा कि सारे के सारे लोग अपनी बुद्धिमत्ता पर ही डिसीजन ले, लेना चाह रहे हैं। बुद्धिमत्ता, बुद्धिमत्ता को इंग्लिश में बोलते हैं इंटेलिजेंस। आज हिंदी और इंग्लिश की भी क्लास हो जाएगी, तो ये वर्ड्स को आप समझना, हिंदी इंग्लिश दोनों में मैं ब-, बताऊंगा और इस चीज़ के सटल डिफरेंस को पता चलेगा तो आपको पता चलेगा कि विजडम कैसे आती है। अगर आप Sango Life Sutras में देखें तो इसमें एक छोटी सी लाइन है, आप लोगों ने देखी नहीं होगी शायद लोगों में, सीकिंग विजडम एंड क्लैरिटी। तो विजडम लेवल पे कैसे जाया जाए और प्रॉब्लम क्या हो रही है वो सुने। इंटेलिजेंस कहते हैं, डिसीजन तो इंटेलिजेंस पे ही तो लेंगे। इंटेलिजेंस क्या होती है? बुद्धिमत्ता, भी कौन कितने आईक्यू, इंटेलिजेंस, और कैसे लेंगे? तो यही गड़बड़ है। बहुत डिसीजंस हैं जो आप सिर्फ इंटेलिजेंस से नहीं ले सकते। कुछ चार पांच वर्ड्स मैं आपको और बताता हूँ और उनको आप समझें। There is something called बुद्धि, बुद्धिमत्ता और बुद्धि में फ़र्क है। बुद्धि is intellect और बुद्धिमत्ता is intelligence, कि वो रिजर्वायर जो है इंटेलेक्ट का, उसमें से निकल कितनी पाती है, दिख कितनी पाती है इकोसिस्टम के हिसाब से। Then there is something called अंतर्ज्ञान। अंतर्ज्ञान is intuition. Then there is something called आपकी स्वाभाविक प्रवृत्ति, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं इंस्टिंक्ट। और सबसे एक और इंपॉर्टेंट चीज़ जिसको बोलते हैं हिंदी में कल्पना और इंग्लिश में बोलते हैं इमेजिनेशन। तो हिंदी में तो वर्ड्स बता दिए, इंग्लिश में अब इजी हो जाएगा क्योंकि सब आई से स्टार्ट करते हैं। पांच चीज़ें, intelligence, intellect, intuition, imagination and instinct. इन पांचों का जब कॉम्बो आ जाता है, कॉम्बो पैक, तब आदमी वाइज बनता है, विजडम बनता है। जिन चीज़ों में आपको इंट्यूशन लगानी है, डिसीजन कैसे होते हैं जीवन में, नौकरी, उससे पहले सब्जेक्ट्स कौन से चूज़ करूँगा, लाइफ कैसी चाहता हूँ अपनी, अब लाइफ आप अपनी कैसी जीना चाहते हो, क्या इंटेलिजेंस डिसाइड कर लेगी आपकी? सिर्फ लड़की से शादी करनी है, लड़की शादी का डिसीजन, लड़का लड़की, ये तो बहुत बड़ा डिसीजन है। आज के दिन शादियां क्यों नहीं हो रही? क्योंकि मेरे पास आते हैं जब प्री मैरिटल काउंसलिंग या जनरली वैसे आते हैं, या भाई साहब शादी नहीं हो रही लड़की, क्योंकि लड़की लड़के को, लड़का लड़की को सिर्फ इंटेलिजेंस पे ढूंढ रहा है, इंटेलिजेंस पे। मुझे अपनी इंटेलिजेंस से एक इंटेलिजेंट लड़की चाहिए, बस। कहीं भी जीवन में थोड़ा इमेजिनेशन नहीं है कि ये लड़की जो मैं ढूंढ रहा हूं इसकी मम्मी कैसी है, मम्मी को देख के क्यों, मम्मी को देख के थोड़ा शादी होती, मुझे तो लड़की को देख के, अरे वो उसने वैसा ही बनना है, लड़के ने पापा जैसा ही बनना है। इमेजिनेशन, समझे मेरी बात? नहीं, पर लड़की ऐसी लग रही, अरे मम्मी भी ऐसी लगती थी इसकी कई साल पहले, अब ये मम्मी ठीक लग रही हैं या आप कहेंगे यार तू क्या बातें करता है। यही तो मैं बता रहा हूँ, यही तो कंसल्टेशन है, यही तो बेस है, इमेजिनेशन। इंट्यूशन भी चाहिए आपको कि आपकी अपनी अंदर इंट्यूशन तो लोगों ने मार ही दी है। इंट्यूशन को आप समझते हैं, अंतर्ज्ञान, अंदर से आपको क्या लग रहा है। और एक इंस्टिंक्ट बड़ी इंपॉर्टेंट है कि आपकी स्वाभाविक प्रवृत्ति कैसी है, किसी की एग्रेसिव है, किसी की शांत है, बहुत ही शांत प्रवृत्ति के इंसान हो आप, और आपने शादी ऐसे इंसान से कर ली, ऐसी लड़की से कर ली, मान लो आप लड़के हैं कि वो घुमा के ही रखे आपको, छोटी उंगली पे नचाएगी, आज मेरे इस रिश्तेदार से मिलने चल, आज उससे चल, आज वहाँ शादी हो रही है, आज मेरा वो हो रहा है, आज मेरे दोस्त आ रहे हैं, आज यार तू तो मज़े कराता ही नहीं, तू तो कुछ करता ही नहीं, तू तो एकदम, हमारी तो किसी लुल से शादी होगी, लुल पति मिला है। <laughs> ठीक है, ये यूपी का जोक है, किसी जगह पे सुना था। ठीक है, ये क्या है, मतलब क्या शादी हो गया, तो वो प्रवृत्ति इंस्टिंक्ट भी तो चाहिए। शादी कर ली इंटेलिजेंस पे, दहेज अच्छा मिलेगा, लड़की का बाप अमीर है, मतलब अब तुम शादी कर ली इस दिमाग लगा के, वो भी नहीं मिला, इंस्टिंक्ट्स पे गई नहीं, इंट्यूशन पे गई नहीं, इमेजिनेशन पे गई। ये सेम प्रॉब्लम मैं लोगों को फेस करते देखता हूँ प्रॉपर्टी खरीदने में। प्रॉपर्टी खरीद रहे हो, गड्ढा खुदा नहीं है, हाथ में ब्रोशर है, कुछ यहाँ पे फ्लाईओवर बन रहे हैं, कुछ वहाँ पे बन रहा है, कुछ हो रहा है, अच्छा नहीं लग रहा, तो इमेजिनेशन यूज़ करना पड़ेगा ना, क्योंकि जब सब कुछ चिकना दिख रहा है तो वो चिकनापन will be in the rate also ना। गुड़गांव का आपको एग्जांपल लेके बताता हूँ, ठीक है, because real estate का भी आपको पता है, I do one of the works. Gurgaon में एक जगह है गोल्फ कोर्स एक्सटेंशन, नाम सुना होगा आपने, वहाँ प्रोडक्ट्स आते हैं कई। दूसरी एक जगह है द्वारका एक्सप्रेसवे, एक जगह खुदा हुआ है मामला और एक जगह सब चिकना लगता है, स्कूल, अस्पताल, रोड, रेड लाइट, ये तो रेट में भी तो दिख रहा है ना मेरे भाई। वो फिर decisionmaking क्या, वहाँ सब अच्छा है तो फिर वो उन्नीस हज़ार बीस हज़ार रुपये लॉन्च रेट्स हैं। द्वारका एक्सप्रेसवे पे अभी भी माल आपको ठीक पे मिल रहा है, क्योंकि वो इमेजिनेशन जो कर रहा है, उस पर आ रहा है। इंट्यूशन भी चाहिए, इंस्टिंक्ट भी होनी चाहिए, इंटेलिजेंस तो चाहिए चाहिए, और इंटेलेक्ट होना चाहिए। इंटेलेक्ट होता है आपका एक बेसिक रिजर्वायर कि इस ज़मीन के नीचे पानी कितना है, पानी निकल कितना रहा है, वो बुद्धि है, बुद्धिमत्ता है, इंटेलिजेंस है, लेकिन वो कैपेसिटी जो है वो इंटेलेक्ट है। तो इन चीज़ों को आप समझें। कैसा वीडियो लगा आप मुझे बताएं। और decisionmaking में आप लोगों को अब ये पांच चीज़ें याद रखनी है कि जहां मेरे को जो चीज़ यूज़ करनी है अगर मैं वो यूज़ नहीं कर रहा, अच्छा जहां इंटेलिजेंस यूज़ करनी चाहिए वहां इंट्यूशन से काम नहीं चलेगा कि मुझे ठीक लग रहा है, तो ऐसा नहीं है कि आपके ठीक लगने से कुछ नहीं होता। बहुत चीज़ें हैं, ज-, जब कई बार क्या होता है सिचुएशन समय ऐसे देती है, सर्वाइवल वाले जो इश्यूज आते हैं उसमें इंस्टिंक्ट काम करती है। अब जैसे अब आप एक चीज़ देखो, कोई बैट्समैन है, अब वो बुद्धि लगा के नहीं खेल सकता, इंस्टिंक्ट ही चाहिएगी उसे। अब वीरेंद्र सहवाग, अच्छा उसमें भी अलग-अलग तरह के मिल जाएंगे। वीरेंद्र सहवाग तो सिर्फ अपनी इंस्टिंक्ट में ही चलते थे, उस तरह के प्लेयर जो होते हैं वो इंस्टिंक्ट पे ही चलते हैं, वहाँ कुछ और लगाने का काम आ जाता है तो नहीं कर पाते। अब वो 294 पे भी छक्का मारना है, 194 पे भी छक्का ही मारना है, तो मारना है तो मारना है। तो हर आदमी का अपना है, तो वो आपकी इंस्टिंक्ट से आता है कि आपकी अंदर की एक इंस्टिंक्ट है हर इंसान की। तो सबसे पहले आपको, I hope आप कंफ्यूज नहीं हो रहे इन सब पांच चीज़ों में, because जोर लगा के बना रहा हूँ मैं, ऐसा ना हो कि वो यार ये दिमाग की दही कर दी क्या तू। इंस्टिंक्ट आपकी, आपको रियलाइज़ करना है कि आपकी स्वाभाविक प्रवृत्ति क्या है। स्वाभाविक प्रवृत्ति हर इंसान की अलग होती है। तो आपने अपनी इंस्टिंक्ट आपने रियलाइज़ कर ली कि मेरी ये है। फिर इंटेलेक्ट के साथ आप पैदा हुए हो, वो आपका चूज़ नहीं कर सकते आप, वो आपका रिजर्वायर है। वो कैसे है कि आपके माता-पिता कौन है, किस देश में पैदा हुए, किस शहर में पैदा हुए, किस स्टेट ऑफ सोसाइटी में माता-पिता थे, उन्हीं की, उसी की वजह से किस तरह के स्कूल में गए, तो वो आपका एक रिजर्वायर इकट्ठा हुआ जब आप 20, 22, 23 साल के हुए। अब उसमें से आप अपनी कितना जूस निकाल पाते हैं, क्योंकि जैसे होता है ना, आप समझें, हर गन्ने का, आ, जो क्यूबा में उगता है, जो यूपी के वेस्टर्न यूपी साइड में उगता है, या जो महाराष्ट्र में उगता है, हर एक गन्ने का जूस अलग है, है तो वही गन्ना, लेकिन हर ग-, ये जैसे एक ऑरेंज होता है ना, भी कहीं नागपुर का ऑरेंज है, कोई कहीं और का ऑरेंज है, किसी ऑरेंज में जूस ज़्यादा निकलता है। ये आप भैंस ले लो, गाय ले लो, कोई देती है 20 लीटर दूध, कोई देती है 12, कोई देती है 8, तो सबका अलग-अलग सिस्टम है। जैसे गाड़ियाँ नहीं होती, कोई के पी एल देती है 22 24, तो उनकी सारा सिस्टम अलग होता है। पावर कितनी है, हॉर्स पावर कितनी है, mileage will depend on those thing. उसी तरह हम सब इंसान हैं, हमें रियलाइज़ करना है कि मैं हूँ क्या, मैं एल्टो हूँ, मैं क्रेटा हूँ, मैं फॉर्चूनर हूँ, मैं मेबैक हूँ, रॉल्स रॉयस हूँ, क्या हूँ मैं, क्या। तो वो एक आपका इंटेलेक्ट बन जाता है, उसको पहचानो। ज़बरदस्ती की प्राइड और वो मत चीज़ों में लो, क्योंकि मोस्ट ऑफ द, जैसे अब, अब एलॉन मस्क अगर बुरुंडी में पैदा हो जाते तो एलॉन मस्क नहीं बनते, वो अमेरिका में ही बनते हैं।
कुछ चीज़ें अमेरिका में ही होती हैं because वहाँ एक इकोसिस्टम है वैसा, क्योंकि उनके टैक्स के लॉज ऐसे हैं, उनकी पढ़ाई के लॉज ऐसे हैं, उनका सिस्टम ऐसा है। तो कई चीज़ें उसमें जो इंटेलेक्ट बनी आपकी, उसमें बहुत चीज़ें आपका रोल नहीं होता। उस इंटेलेक्ट बनी हुई से बुद्धि कितनी निकलती है उसमें यह आपका होता है। पर उस चीज़ के लिए आपको इमेजिनेशन की भी ज़रूरत होनी चाहिए कि इमेजिनेशन आपका कैसा है, इंट्यूशन कैसा है आपका। क्या शेयर मार्केट में जब पैसे लगाते हैं तो क्या सब सिर्फ इंटेलिजेंस पे ही लग रहा है, या कोई लोग इमेजिन भी करते हैं चीज़ें कि ऐसा हो जाएगा भाइयों बहनों, ऐसा ना हो जाए, वैसा ना हो, कुछ तो बाकी चीज़ें भी चल रही है ना। और शेयर मार्केट में जब जैसे एग्जांपल बता रहा हूँ, तो जब लब अलग अलग तरह के लोग ऑपरेट कर रहे हैं और अलग अलग तरह के प्रोडक्ट्स हैं, they are catering for different instincts of human being. Future and option के जो खेल खेल रहे हैं उनकी इंस्टिंक्ट अलग है, ब्लू चिप कंपनीज में जो इन्वेस्ट करते हैं उनका अलग है, जो स्मॉल कैप और इसके खेल खेलते हैं उनका अलग है, जो इंडेक्स फंडिंग करने में ही खुश है कि मेरे को दस बारह टके चाहिए दिमाग की, तो सबकी इंस्टिंक्ट अलग है। उनको फिर इंटेलिजेंस भी अलग तरह से यूज़ करनी पड़ेगी, इमेजिनेशन यूज़ करना पड़ेगा। I hope आप समझ गए मेरे ये पांच वर्ड्स। आज का लेसन यही है, समराइज मैं करता हूँ। इन पांच चीज़ों को आप अच्छे से जान लो। इंस्टिंक्ट आपकी पहले देखो क्या है, उससे आपकी इंटेलेक्ट किधर है, ये दोनों चीज़ आपकी बहुत ज़्यादा चेंज नहीं होती। और इमेजिनेशन, इंट्यूशन और इंटेलिजेंस को आप फिर इसके बाद अपना आगे बनाना। जो मार्केट में दिख रही है लोगों को ज़्यादातर इंटेलिजेंस ही दिख रही है, सिर्फ इंटेलिजेंस आपको कहीं नहीं ले जाने वाली। इन पांचों चीज़ों को यूज़ करो, decision making will be better. And कई बार सुननी पड़ेगी आपको, इंटेलिजेंस यानी डेटा नहीं आने वाला, आपको अपने दिल की अंतर ज्ञान सुनना ही पड़ेगा, आपको आएगा नहीं कभी भी। तो this is the message. Thank you very much.